अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब जो है खैरियत से होंगे। और इस वक्त हम आए हैं पीरबुदाई अड्डे पे, राइट, और इंशाल्लाह हम निकलेंगे skardu की तरफ। तो ये हमारे प्यारे भाई है जो है नूरी भाई है, यहाँ पे आप लोग विज़िट करें। और क्या नाम है जी नूरी भाई?
हाँ जी, ये मैं काराकोरम GB tour चला रहा हूँ rawalpindi से skardu, gilgit और hunza के लिए। तो आए ज़रा यहाँ पर हमारे पास आ जाए अड्डे में, पिरदा अड्डे में हमारा ऑफिस है।
हाँ,
तो इंशाल्लाह बेहतरीन सर्विस मिलेंगे आपको।
कार सर्विस।
अच्छी गाड़ियाँ हैं, हमारी कार सर्विस है, बेहतरीन तजुर्बाकार ड्राइवर है हमारे पास।
ये हमारे प्यारे भाई है जुदा,
इसके साथ Ebrahim भाई अभी सफ़र कर रहे हैं।
अभी हमने निकलना है, तो चलें इंशाल्लाह निकलेंगे टुवर्ड्स skardu और एंजॉय करें। इस जगह का नाम पीरबुदाई अड्डा है और यहाँ से आप लोग जो है skardu जाने के डिफरेंट मल्टीपल ऑप्शंस आपके पास है। अगर आप लोग लोकल जाना चाहें तो भी आप इजीली यहाँ से बस वगैरह करा के, कार वगैरह करा के आप लोग जा सकते हैं। और कोस्टर भी जाती है, बड़ी बस भी जाती है, कारें भी जाती है, दूसरी तीसरी गाड़ियाँ भी यहीं से जाती है। पिंडी के मेन शहर में ही है। और पीरबुदाई अड्डे पे आप लोग आएँ, यहाँ पे डिफरेंट कंपनीज है, गवर्नमेंट की गाड़ियाँ भी चलती है। यहीं से बैठ के आप लोगों ने skardu, gilgit, hunza नगर हर तरफ आपने यहीं से निकलना होता है। तो चले जी निकलते हैं।
Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game. It's all the same. All your game.
So guys finally हम जो है ना 3.5 घंटे के बाद नारान बाज़ार पहुँचे हैं। यहाँ पे हमने खाना शाना खा लिया और नमाज शमाज भी हमने पढ़ लिया है। तकरीबन सुबह 10 बजे हम निकले थे, तकरीबन 3.5 घंटे में हम पहुँच चुके हैं। खाना शाना नमाज शमाज पढ़ के। और मज़े की बात आपको बताऊँ, यहाँ पे अखरोट बहुत ज़्यादा है, नारान में बहुत ज़्यादा अखरोट है। मैं तो समझता था skardu और खपलू में अखरोट होंगे, लेकिन यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ पे अखरोट सस्ता भी है और बहुत ज़्यादा भी है। तो गाइस ये हमारी गाड़ी है, इसमें हम जो है ना skardu जा रहे हैं और काफ़ी तेज़ी के साथ लेकर आए हैं हमारे प्यारे भाई। और ये है जिधर। सो गाइस ये हमारे प्यारे भाई है जो खपलू से हैं और ये हमारे प्यारे भाई है skardu में रहते हैं और अभी नारान बाज़ार में मिले हैं, हमारे साथ ही skardu जा रहे हैं, तो साथ ही जाएंगे। गाड़ी में है ये लोग भी जो है बाइक की वो पीछे गाड़ी खड़ी है उसमें जा रहे हैं और हमारी गाड़ी ये खड़ी है। तो चलें आप लोगों से मिलते हैं जो रास्ते में, साथ ही हम जाएंगे। तो thank you. So guys finally हम पहुँचे हैं लालूसर लेक के पास और आगे जो है ना बाबूसर टॉप आने वाला है और काफ़ी ठंड है क्योंकि हम पिंडी से आए हैं तो ठंड जो है ना यहाँ पे काफ़ी ठंड लग रही है क्योंकि वहाँ पे तो काफ़ी गर्मी थी और काफ़ी हबस था। और यहाँ पे लोग कितने आए हुए हैं ना क्या बताऊँ, ये देखें टूरिस्ट काफ़ी आए हुए हैं पाकिस्तान के दूसरे प्रोविंसेस से और लालूसर लेक में रुके हुए हैं। तो यहाँ से आगे फिर आगे आएंगे बाबूसर टॉप, तो हमारे साथ रहिएगा, हमारे व्लॉग को एंजॉय करें।
Guys finally Babusar जो है ना टॉप पे हम पहुँचे हैं और यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा ठंड है। नारान से ज़्यादा भी ज़्यादा ठंड यहाँ पे है क्योंकि काफ़ी हाई अल्टीट्यूड पे ना हम आ चुके हैं। 13,700 फीट की बुलंदी पे हम जो है आ चुके हैं और यहाँ पे बहुत ज़्यादा टूरिस्ट आ रहे हैं, हद से ज़्यादा पूरे पाकिस्तान से यहाँ पे खींचे चले आ रहे हैं लोग। और ये जो टेरिटरी है ना चिलास डिस्ट्रिक्ट के अंडर आता है और इवन सर्दियों में काफ़ी ठंड होती है यहाँ पे, बर्फ़ की वजह से रास्ते बंद हो जाते हैं और काफ़ी फिट जो है ना यहाँ पे बर्फ़बारी भी होती है, राइट। तो आप लोग भी ज़रा एक बार चक्कर लगाएं और एंजॉय करें। देखें फाइनली हम पहुंच चुके हैं चिलास। तकरीबन 7 बजे शाम के हम पहुंचे हैं और इंशाल्लाह थोड़ी देर तक निकलेंगे। हमने चाय शाय जो है ना पी लिया है, थोड़ा सा फ्रेश हो चुके हैं और आज का सफ़र बहुत अच्छा रहा, बिल्कुल पता ही नहीं चला कि पिंडी से जो है ना skardu की तरफ हम जा रहे हैं। अदरवाइज़ 24 घंटे तो लगते ही लगते, सम टाइम 22, 20, 22 घंटे भी लग जाते, लेकिन आज सुबह 10 बजे निकले थे और अभी 7 बजे हम चिलास पहुँचे हैं। तो इंशाल्लाह 4 से 5 घंटे के बाद हम इंशाल्लाह skardu अपने घर पे होंगे, राइट। तो चलें जी। सो गाइस फाइनली हम पहुंच चुके हैं शाटोट वाली जगह पे रोंदू में और यहाँ से आगे तकरीबन 2-2.5 से 3 घंटे लग जाएंगे। तकरीबन जुगलोट से यहाँ पे 1.5 घंटा लगे हैं और यहाँ से ऑनवर्ड 2.5 घंटे में हम इंशाल्लाह skardu पहुँचेंगे। तो आज का व्लॉग यहीं पे कंप्लीट करते हैं क्योंकि जाके हमने सोना भी है और काफ़ी थके हुए हैं, सुबह 10 बजे के निकले हुए हैं। तो चलें फिर कभी आप लोगों से मिलते हैं किसी दूसरे व्लॉग में। और ये हमारे प्यारे भाई दोनों भी यहीं पहुंच चुके हैं जो, और हो सकता है यहाँ से आगे फिर आप लोगों से ना मिले, ये लास्ट स्टेशन है, बाकी फिर इंशाल्लाह
इंशाअल्लाह skardu पहुँच के मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह।
इंशाल्लाह।